Hello students, welcome back to my channel. Today we are going to start the chapter number two, Secularism. ठीक है, और इसमें हम समझेंगे Secularism इन इंडिया। ठीक है, this is the part one, let's begin. देखो Secularism को देखो यहाँ पर मैंने एक बहुत ही अच्छे डायग्राम से समझाया भी है तुम्हें। देखो Secularism होता है धर्मनिरपेक्षता। तो सेकुलर का मतलब होता है कि सारे धर्म एक साथ रहते हों, जैसे हिंदुइज्म, जैनिज्म, बुद्धिज्म, सिखिज्म, इस्लाम और क्रिश्चियन। हमारे यहाँ पर सारे ये धर्म पूरे इंडिया में ये सारे धर्म पाए जाते हैं। तो India is a secular country. ठीक है, तो इस चैप्टर में हम क्या समझने वाले, इंट्रोडक्शन समझो पहले क्या है। In the previous chapter you read about the how the Indian Constitution contains fundamental rights that protect us against state power as well as against the tyranny of the majority. ठीक है, तो लास्ट चैप्टर में तो लास्ट चैप्टर में हमने ये समझा था कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, संविधान क्या होता है और उसमें फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं, किस तरीके से जो सिटीजन्स हैं इंडिया के उनको प्रोटेक्ट किया जाता है by the fundamental rights given by the Indian constitution. ठीक है, तो इसमें स्टेट की पावर है उससे किस तरीके से बचाया जाता है, फंडामेंटल राइट्स सिटीजन्स को मिले हुए हैं उससे जो स्टेट है वो अपनी पावर का मिसयूज नहीं कर सकता, क्योंकि हर एक सिटीजन्स के अपने खुद के एक फंडामेंटल राइट्स हैं। As well as against the tyranny of the majority. Tyranny का क्या मतलब होता है? टायरनी का मतलब होता है उत्पीड़न। ठीक है, उत्पीड़न का मतलब ये है कोई भी मेजॉरिटी में जो लोग होंगे वो किसी दूसरे के ऊपर, दूसरे के साथ गलत व्यवहार नहीं कर सकते, उसे दंड देना या कुछ करना, उसको पनिश करना नहीं कर सकते। अगर जैसे कोई पावर में है, कोई नेता है और उसके लोग हैं, अगर वो किसी गरीब इंसान को मारते हैं तो वो गलत है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से। ठीक है, the Indian constitution allows individual the freedom to live by their religious beliefs and practices as they interpret these. ठीक है, और क्या समझा था हमने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में? और हमने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये समझा था कि हर एक इंसान को अपने रिलीजियस बिलीफ्स और प्रैक्टिसेस करने का अधिकार है, जिस तरीके से भी वो करना चाहता है। इसके लिए एक आर्टिकल नंबर 25 से लेकर 28 तक लिखा हुआ है, right to freedom of religion. ठीक है, कोई भी इंसान अपना कोई भी रिलीजन फॉलो कर सकता है। ठीक है, और इसी चीज़ को जो ये रिलीजन है, जो बहुत सारे रिलीजन होते हैं उसे कहा जाता है सेक्युलरिज्म या सेक्युलर होना। सेक्युलर का मतलब क्या होता है? जब आप, जब एक कंट्री के अंदर एक से ज़्यादा रिलीजन है और वो सारे रिलीजन को इक्वल माना जाता है, तब उस कंट्री को कहा जाता है सेक्युलर कंट्री। ठीक है, जैसे कि इंडिया एक सेक्युलर कंट्री है जहाँ पर देखो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब आपस में सब भाई भाई। ठीक है, तो सब लोग भाई भाई हैं, तो इसलिए कोई भी, किसी भी इंसान को अपने रिलीजियस बिलीफ और प्रैक्टिसेस करने का अधिकार है इंडिया के अंदर। In keeping with this idea of religious freedom for all, तो जैसे कि मैंने तुम्हें बताया कि रिलीजियस फ्रीडम है यहाँ पर इंडिया में, सबके पास रिलीजियस फ्रीडम है, कोई किसी भी धर्म को अपना सकता है। India also adopted a strategy of separating the power of religion and the power of the state. तो इस रिलीजियस फ्रीडम को बरकरार रखने के लिए इंडिया ने एक स्ट्रेटजी अपनाई ताकि सारे रिलीजन को इक्वल माना जाए और कहीं भी किसी भी धर्म के लोगों के साथ गलत व्यवहार ना हो, इसलिए उन्होंने एक स्ट्रेटजी अपनाई। और जो स्टेट की पावर है, जो राज्य या किसी भी देश में जो सत्ता में आ जाएगी गवर्नमेंट, उसकी जो पावर है उसको सेपरेट कर दिया रिलीजन की पावर से। यानी कि ऐसा कभी भी नहीं होगा कि केवल एक रिलीजन के जो लोग हैं वो गवर्नमेंट में आ जाए। ठीक है, इस तरीके की स्ट्रेटेजी अपनाई इंडिया ने, क्योंकि अगर एक रिलीजन के लोग पावर में आ जाते हैं, पावर का मतलब यहाँ पर क्या है, गवर्नमेंट में आ जाते हैं, वो इलेक्ट होके गवर्नमेंट में आ जाते हैं, तो इससे क्या होगा, उन उस उस जो गवर्नमेंट के अंदर एक रिलीजन के लोग हो जाएँगे तो उनकी मेजॉरिटी हो जाएगी, तो वो क्या कर सकते हैं, दूसरे के साथ गलत व्यवहार कर सकते हैं, है ना, दूसरे रिलीजन के साथ। तो इसी कारण से इसको सेपरेट किया गया पावर ऑफ द स्टेट से। पावर ऑफ द स्टेट का मतलब गवर्नमेंट की जो पावर है वहाँ पर रिलीजन का कोई इम्पोर्टेंस नहीं है और उसको रिलीजन से बिल्कुल अलग कर दिया गया। ठीक है, सबको इक्वल मौका दिया जाता है, ठीक है, इंडिया में। तो सेक्युलरिज्म का क्या यहाँ पर क्या मीनिंग हुआ, सेक्युलरिज्म क्या करता है, सेक्युलरिज्म करता है separation of religion from the states. ठीक है, secularism refers to this separation of religion from the states. तो रिलीजन को कभी भी कंट्री से नहीं, मतलब कंट्री के साथ नहीं जोड़ा जाता, मतलब इंडिया में किसी एक रिलीजन को कभी भी इंपॉर्टेंस नहीं दी जाएगी, सारे रिलीजन इक्वल हैं। ठीक है, तो तुम्हें ये बात समझ लेनी लेनी है कि सेक्युलरिज्म क्या होता है। तो what is the secularism? Secularism होता है धर्मनिरपेक्षता। धर्मनिरपेक्षता का क्या मतलब होता है कि सारे धर्म इक्वल हैं, जैसे हिंदुइज्म, क्रिश्चियनिटी, बुद्धिज्म, सिखिज्म, इस्लाम, कोई किसी भी धर्म को अपना सकता है। तो लास्ट टाइम भी मैंने ये डिफाइन कराई थी what is secularism. A secular state is one in which the state does not officially promote any one language as the state language. तो सेकुलरिज्म का मीनिंग ये होता है कि हमारे कंट्री में किसी भी एक, एक रिलीजन को फॉलो नहीं किया जाता, सारे रिलीजन को फॉलो किया जाता है और ना ही किसी एक रिलीजन को प्रमोट किया जाता है। ठीक है, सारे रिलीजन इंडिया के अंदर इक्वल है। समझ में आई बात? तो इसे क्या कहा जाएगा? सेकुलरिज्म। तो सेकुलरिज्म क्यों ज़रूरी है हमारी कंट्री के लिए? जैसे कि तुम जानते ही हो, सेकुलरिज्म होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर इंडिया में डिफरेंट रिलीजन है, डिफरेंट डाइवर्सिटी है, डिफरेंट कल्चर है, इसलिए रिलीजियस बेसिस पे कभी भी कोई गलत काम ना हो, कोई लड़ाई झगड़े ना हो, इस कारण से सेकुलरिज्म होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, why is it important to separate religion from the state? तो किसी भी कंट्री के अंदर सेकुलरिज्म होने के लिए एक क्वेश्चन है, पहले उस क्वेश्चन का आंसर अगर तुम्हें समझ में आ गया तो तुम्हें ये बात समझ में आ जाएगी कि किसी भी कंट्री के अंदर सेकुलर, किसी भी कंट्री को सेकुलर होना क्यों ज़रूरी है। ठीक है, यानी कि धर्मनिरपेक्ष होना चाहिए, किसी एक धर्म को बढ़ावा ना दे वो। तो रिलीजन को स्टेट से अलग करना चाहिए। और ये क्यों ज़रूरी है कि रिलीजन जो है कभी भी गवर्नमेंट में ना आए, सेकुलर रहे देश, वो क्यों ज़रूरी है? पहला, secularism is important for a country to function democratically. ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि सेकुलरिज्म किसी भी कंट्री को डेमोक्रेटिकली फंक्शन करने में बहुत सहायक होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। डेमोक्रेटिकली का क्या मतलब है? ऐसी सरकार जो कि चुनी जाए तो उसे कहा जाता है डेमोक्रेट, डेमोक्रेसी, और उस गवर्नमेंट को कहा जाएगा डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। ठीक है, तो किसी भी डेमोक्रेसी में सेकुलरिज्म होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि तभी तो सारे लोगों की बात सुनी जाएगी। क्योंकि डेमोक्रेसी के अंदर होता क्या है, लोगों के लिए काम किया जाता है। ठीक है, तो लोगों के लिए काम किया जाएगा तो हर एक धर्म के लोगों के लिए काम किया जाना चाहिए। ठीक है, इसलिए इंडिया सेकुलरिज्म है और इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि किसी भी कंट्री को डेमोक्रेटिकली काम करने के लिए सेकुलरिज्म होना बहुत इंपॉर्टेंट काम इंपॉर्टेंट है। ठीक है, दूसरा है to prevent the domination of one religion over another. ठीक है, कोई एक धर्म, एक रिलीजन दूसरे धर्म पर भारी ना पड़े, क्योंकि अगर वो गव-, वो गवर्नमेंट में आ जाता है तो सिर्फ वो अपने रिलीजन के लोगों के लिए ही काम करेगा। तो इससे क्या होगा, डोमिनेशन हो जाता है एक रिलीजन का दूसरे रिलीजन के ऊपर। डोमिनेशन का क्या मतलब है, वो अपनी ताकत दिखाना चाहेगा और दूसरे लोगों को दबाना चाहेगा, तो इस तरीके के काम को कहा जाता है डोमिनेशन। ठीक है, तो अगर एक रिलीजन को ही प्रमोट किया जाएगा गवर्नमेंट द्वारा तो इससे क्या होगा, दूसरे रिलीजन दब जाएँगे, ठीक है। तो इसको, इससे बचने के लिए सेक्युलरिज्म होना ज़रूरी है। To prevent the domination of one religion over the another, एक रिलीजन का दूसरे रिलीजन से डोमिनेशन ना हो किसी दूसरे रिलीजन्स पे, इसलिए सेक्युलरिज्म होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा पॉइंट है to protect the freedom of individuals to exist, to exit from their religion and adopt another religion और have the freedom to interpret religious teachings differently. देखो सेक्युलरिज्म क्यों होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर सेक्युलरिज्म नहीं है देश, तो कोई भी इंसान, किसी एक इंसान को वो ही रिलीजन फॉलो करना पड़ेगा जो कि उसकी कंट्री प्रमोट कर रही है। अगर कोई देश सेक्युलरिज्म है, धर्मनिरपेक्ष है, तो वो कभी भी किसी को भी मना नहीं करेगा, कोई भी धर्म वो अपना सकता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें फ्रीडम मिलती है इंसान को, फ्रीडम मिलती है इंडिविजुअल्स को कि वो अपने धर्म को छोड़ भी सकता है, to exit from their religion, वो अपने धर्म को छोड़ सकता है और किसी दूसरे रिलीजन को फॉलो कर सकता है। और इसमें एक और इंडिपेंडेंस मिलती है, वो क्या है कि वो अपने जो धर्म है, अपने धर्म को अपनी, अपने धर्म की जो टीचिंग्स हैं, ठीक है, जो उनको सिखाया जाता है उनके धर्म में, उसको अपनी तरीके से इंटरप्रेट कर सकता है, ठीक है। इंटरप्रेट का मतलब क्या है, समझ सकता है, ठीक है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो जो लोग, जो लोग कहते हैं, जो टीचिंग्स दे रहे हैं, उन्हीं की पूरी बात माने, वो चाहे तो उसे अपनी तरीके से भी फॉलो कर सकता है। ज़रूरी नहीं है कि वो अपने माँ बाप या जो भी गुरु हैं उनकी बात को पूरा अमल करे, लेकिन ये, ये अधिकार है सेक्युलरिज्म के अंदर कि वो अपनी तरीके से भी उसे समझ सकता है, इंटरप्रेट कर सकता है, ठीक है। तो ये फ़ायदे होते हैं सेक्युलरिज्म होने के। तो जो दूसरा और तीसरा पॉइंट है, इसे एग्जाम्पल से समझ रहे हैं हम लोग। To prevent the domination of one religion over the another, क्यों इंपॉर्टेंट है कि एक रिलीजन डोमिनेट ना करे दूसरे रिलीजन्स के ऊपर। एक एग्जाम्पल है, almost all countries in the world has more than one religion, religious group. अगर तुम पूरी दुनिया में देखोगे तो तुम ये देखोगे कि सारे कंट्रीज, जितनी भी कंट्रीज हैं, सबके सब में एक से ज़्यादा धर्म पाए जाते हैं, एक से ज़्यादा रिलीजन पाए जाते हैं, ठीक है। तो if this majority religious group has access to state power, अगर मान लो कोई एक मेजॉरिटी रिलीजियस ग्रुप है और वो पावर में आ जाता है, सत्ता में आ जाता है, गवर्नमेंट में आ जाता है, it may misuse this power, और वो क्या कर सकता है, अपनी पावर का मिसयूज कर सकता है, और जो उसे पैसा गवर्नमेंट दे रही है, फाइनेंशियल रिसोर्सेज जो उसे दे रही है, फाइनेंशियल रिसोर्सेज क्या होता है, जो पैसा उसे गवर्नमेंट से मिल रहा है, ठीक है, उनको उनको सिर्फ और सिर्फ अपने रिलीजियस ग्रुप की भलाई के लिए ही यूज़ करेगा वो, ठीक है। ऐसा हो सकता है, ऐसा मिसयूज़ वो कर सकता है। जैसे मान लो कि हिंदू लोग गवर्नमेंट में आ जाते हैं, हिंदुइज्म के लोग सारे गवर्नमेंट में आ जाते हैं, तो क्या फिर वो सिर्फ हिंदुओं के लिए काम करेंगे? ऐसे ही अगर सारे लोग मुस्लिम या दूसरे किसी भी धर्म के क्रिश्चियन हो, वो सत्ता में आ जाते हैं, स्टेट पावर में आ जाते हैं, तो वो सिर्फ और सिर्फ अपने लोगों के लिए काम करें, ऐसा हो सकता है, ठीक है। वो अपना मिसयूज़ कर सकते हैं उस पावर को, ठीक है। To discriminate against the persons of other religious group, तो अगर सिर्फ वो अपने लोगों के लिए काम करेंगे तो क्या दूसरे लोगों का कुछ भलाई हो पाएगी? नहीं ना। तो ये क्या हो रहा है? ये हो रहा है भेदभाव, discrimination against the persons of other religious groups, ठीक है। तो अदर रिलीजियस ग्रुप्स के साथ डिस्क्रिमिनेशन ना हो, इसलिए एक, एक जो रिलीजन है उसका डोमिनेशन इंडिया जैसे कंट्री के अंदर नहीं होता, ठीक है। Any form of domination based on religious may violate the fundamental rights. तो देखो, अगर कहीं भी एक रिलीजन ग्रुप का डोमिनेशन होता है तो वो फंडामेंटल राइट्स को ख़त्म कर देता है, वॉयलेट कर देता है, ठीक है। और फंडामेंटल राइट्स को कोई भी वॉयलेट नहीं कर सकता, ठीक है। उसके खिलाफ कानूनी, वो कानूनन अपराध होता है, ठीक है। तो जो कंट्री है इंडिया जैसी कंट्री, एक डेमोक्रेटिक कंट्री, वो अपने लोगों को इक्वल राइट्स देती है कि आप एक, सारे धर्म इक्वल हैं, ठीक है। इसलिए इंडिया जैसे शहर में कभी भी, इंडिया जैसे कंट्री के अंदर कभी भी डोमिनेशन नहीं हो सकता एक रिलीजन का ओवर द अनदर, ठीक है। Secularism ये मतलब Secularism जो है ये बरकरार रख के रखता है, ठीक है। अगला थर्ड पॉइंट जो था हमारा, उसको एक एग्जांपल से समझते हैं। To protect the freedom of the individuals to exist from their from their religion, adopt another religion और have the freedom to interpret religious teachings differently, ठीक है। तो Secularism क्या करता है? प्रोटेक्ट करता है हर एक इंडिविजुअल के फ्रीडम को कि वो चाहे तो अपने धर्म को छोड़ के किसी और धर्म को अडॉप्ट कर सकता है, और अपने जो और चाहे तो वो अपनी जो टीचिंग्स हैं उसको अपनी तरीके से इंटरप्रेट करके डिफरेंटली समझकर उसको अपने तरीके से अपना सकता है, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल है उससे समझते हैं। जैसे कि मान लो, जैसे कि इंडिया में अनटचेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती थी, अब तो कम हो गई है, बहुत ही रेयर है, ठीक है। अनटचेबिलिटी का क्या मतलब होता है, कहाँ पर होती थी ये? हिंदू रिलीजियस प्रैक्टिसेस में, यानी कि जो नीचे धर्म के लोग होते थे उनको ऊँचे धर्म के लोगों के साथ बैठना मिलना, ठीक है, अलाउड नहीं था, उनके साथ खाना खाना ये अलाउड नहीं था, तो इसे कहा जाता है अनटचेबिलिटी, ठीक है। You might feel that you dislike this practice within Hinduism and therefore you want to try and reform it, ठीक है। जैसे कि तुम्हें ये बात पता है कि हिंदुइज्म के अंदर अनटचेबिलिटी होती है, तुम्हें ये बात पसंद नहीं है और तुम इसे चेंज करना चाहते हो, ठीक है। तुम हिंदू हो, एक एग्जांपल बता रहा हूँ मैं, तुम हिंदू हो, पढ़े लिखे हिंदू, और तुम ये चाहते हो कि अनटचेबिलिटी ख़त्म हो जाए हमारे देश से, ठीक है। तो तुम क्या चाहते हो कि अनटचेबिलिटी जो हिंदुइज्म के अंदर अनटचेबिलिटी चल रही है वो ख़त्म हो जाए। तो however if the state power with were in the hands of those Hindus who support untouchability, मान लो जो स्टेट की पावर है, यानी कि जो गवर्नमेंट में लोग हैं वो लोग हिंदू हैं और वो अनटचेबिलिटी को सपोर्ट करते हैं, मतलब वो खुद भी अनटचेबिलिटी कर रहे हैं, मतलब जो जो नीचे तबके के लोग होते हैं उनके साथ बैठते नहीं हैं, उनको उनके साथ दुर्व्यवहार कर रहे हैं। तो अगर गवर्नमेंट में ही ऐसे लोग होंगे तो क्या वो तुम्हें अनटचेबिलिटी को ख़त्म करने में हेल्प करेंगे? नहीं ना। वो भी वो ये चाहेंगे कि अनटचेबिलिटी ख़त्म ही ना हो, क्योंकि वो सपोर्ट कर रहे हैं अनटचेबिलिटी को, वो चाहते हैं कि जो नीचे लोग हैं वो हमेशा नीचे ही रहें। Then do you think that you would have an easy task to try and change this? क्या तुम आसानी से उसे बदल पाओगे? तो आंसर है नहीं। Even if you were the part of the dominant religious group, चाहे तुम हिंदू ही हिंदू ही क्यों ना हो और तुम्हारे ही धर्म के लोग गवर्नमेंट में क्यों ना हो, लेकिन अगर तुम कोई ऐसा काम करना चाहते हो जो कि वो लोग सपोर्ट नहीं करते, तो वो तुम्हें भी सपोर्ट नहीं करेंगे। You might face a lot of resistance from fellow members of your community, और सब लोग तुम्हें मना करेंगे वो काम करने से। These members who have control of state power might say that there is only one interpretation of Hinduism and that you do not have the freedom to interpret this differently. और वो लोग ये भी कहेंगे तुम्हें कि हिंदुइज्म का एक ही मीनिंग होता है, जो हम बता रहे हैं वो मीनिंग होता है, जो तुम इंटरप्रेट कर रहे हो हिंदुइज्म का मीनिंग वो गलत मीनिंग है और ये काम मत करो, ठीक है। तो देखो, चाहे वो तुम्हारे धर्म के लोग थे, लेकिन जो तुम काम करना चाहते हो, जिस तरीके से तुम इंटरप्रेट करना चाहते हो, किसी चीज़ को समझना चाहते हो, अपने तरीके से बदलाव करना चाहते हो, वो तुम्हें करने नहीं देंगे अगर वो सत्ता में रहते हैं हिंदुइज्म, जो कि सपोर्ट करते हैं अनटचेबिलिटी को, ठीक है। तो फ्रीडम ऑफ इंटरप्रेट का क्या मीनिंग होता है? फ्रीडम ऑफ इंटरप्रेट का मीनिंग होता है इसको लिख लेना है तुम्हें, ठीक है। Means an individual's liberty to develop his own understanding, यानी हर एक, हर एक आदमी को फ्रीडम होनी चाहिए कि वो अपनी अंडरस्टैंडिंग को खुद डेवलप करे, अपने अकॉर्डिंग किसी भी चीज़ को समझे। And the meaning of the religion that one practices, और जो रिलीजन है, जो भी धर्म है, उसको वो अपने तरीके से समझे, ना कि दूसरे लोग जो उसे समझा रहे हैं वो उस तरीके से समझे, ठीक है। तो इसे कहा जाता है फ्रीडम ऑफ इंटरप्रेट, यानी अपने तरीके से तुम्हें एक पूरे अधिकार होना चाहिए कि तुम चीज़ों को समझ, समझ सको, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इंडियन सेकुलरिज्म की। तो इंडिया एक सेकुलर कंट्री है, ये हमें कैसे पता चलता है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ लिखा हुआ है ये? तो देखो, जब इंडिया आज़ाद हुआ था 1947 में, तब सेक्युलर वर्ड हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा हुआ था, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, ये प्रीएम्बल दिया हुआ है, प्रीएम्बल होता है स्टार्टिंग का प्रीफेस होता है, यानी इंट्रोडक्शन जैसा होता है, ठीक है। इसमें 1976 में सेक्युलर वर्ड को ऐड किया गया 1976 में, ठीक है। देखो ये लिखा हुआ सेक्युलर वर्ड, ये प्रीएम्बल है, सेक्युलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक लिखा हुआ है ना, तो India is a secular country, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारी डाइवर्स कल्चर है, रिलीजन है, इसलिए इसको लिखना ज़रूरी समझा। और जब चेंजेस किए गए, अमेंडमेंट किया गया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, तो 1976 के अंदर सेक्युलर वर्ड को ऐड कर दिया गया। In fact the fraternity and the unity of a country like India could be built on a secular basis. जो भाईचारा है, फर्टिनिटी का क्या मीनिंग होता है, भाईचारा, और जो यूनिटी है इंडिया जैसे कंट्री की, वो किस पे डिपेंड करती है, वो सेकुलर बेसिस पे डिपेंड करती है। अगर इंडिया सेकुलर कंट्री नहीं होता, केवल और केवल एक रिलीजन को फॉलो करता, तो इंडिया में भी बहुत सारे लड़ाई झगड़े हो सकते थे, ठीक है। इंडिया ने लेकिन किस, किस चीज़ को माना, सेकुलर चीज़ को माना, और इसी कारण से इंडिया के अंदर फर्टिनिटी है, भाईचारा है, ब्रदरहुड है और यूनिटी है, ठीक है। तो जो ऑब्जेक्टिव्स थे इंडियन सेकुलरिज्म के, वो क्या-क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, ठीक है। तो तीन इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं इंडियन सेकुलरिज्म के। जब इंडिया सेकुलरिज्म कहलाता है, Indian constitution mandates that India states be secular, तो इंडिया स्टेट जो है वो सेकुलर है, यानी धर्मनिरपेक्ष है। तो क्या-क्या ऑब्जेक्टिव्स लेके उन्होंने ये वर्ड को इंक्लूड किया था और इंडिया क्यों सेकुलरिज्म को फॉलो करता है, इसके तीन ऑब्जेक्टिव्स हैं। देखो, according to the constitution only a secular state can achieve its objective to ensure the following elements, ठीक है। अगर किसी भी देश को सेकुलर होना है तो ये तीन ऑब्जेक्टिव्स उसके होने चाहिए इंपॉर्टेंट। पहला ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए, one religious community does not dominate another religious group in the country, ठीक है। पहला पॉइंट क्या है कि कोई भी रिलीजियस कम्युनिटी दूसरे किसी भी रिलीजियस ग्रुप के ऊपर डोमिनेट नहीं करेगी। सेकुलरिज्म का पहला ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि कोई भी religious community does not dominate another religious group in the country, ठीक है, डोमिनेट नहीं कर सकती। दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या होता है, some members of a religious group do not dominate other members of the same religious community. जो अभी हमने अनटचेबिलिटी वाला एग्जाम्पल समझा था उसको देखो, उसमें क्या दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या है, some members of the religious group, कुछ मेंबर्स जो किसी एक रिलीजियस ग्रुप के हैं, do not dominate the other members of the same religious community, ठीक है। अगर हिंदू में ही दो, दो ग्रुप बन गए, एक बड़ा ग्रुप है एक छोटा ग्रुप है, तो ये मेजोरिटी वाला ग्रुप है, तो ये चाहे तो इस पर डोमिनेट कर सकता है, ठीक है। तो सेकुलरिज्म ये भी कहता है कि आप अगर सेम कम्युनिटी के भी हो, रिलीजियस कम्युनिटी तुम्हारी सेम भी है, ठीक है, तो उस सेम रिलीजियस कम्युनिटी में भी तुम डोमिनेट नहीं कर सकते जो छोटा ग्रुप है उसके साथ, ठीक है, अपने ही सेम रिलीजियस कम्युनिटी के साथ डोमिनेट नहीं कर सकते, मतलब उनके ऊपर भी तुम हक नहीं, मतलब उनके ऊपर भी गल, अ, मतलब अपना डोमिनेशन नहीं दिखा सकते, ठीक है, पक्षपात नहीं करोगे, उन्हें दबाने की कोशिश नहीं करोगे, तो ठीक है, इस तरीके का डोमिनेशन तुम नहीं कर सकते अपने रिलीजियस ग्रुप में भी। The state does not enforce any particular religion, nor does it take away the religious freedom of individuals. और ना ही किसी कंट्री, यानी उस कंट्री के पास ये अधिकार है कि वो किसी भी इंसान को फोर्स करे कि वो ये रिलीजन अपनाए, ना ही किसी भी इंसान का रिलीजन जो है कभी भी वो ले सकता है। मतलब अ-, किसी भी मतलब जैसे India is a secular country, तो इंडिया के पास, इंडिया की जो गवर्नमेंट है उसके पास कोई अधिकार नहीं है कि वो किसी भी इंसान को ये बोले कि तुम अपना धर्म छोड़ दो, और ना ही ये बोल सकता है कि तुम ये वाला धर्म अपना लो, ठीक है। तो ये पावर नहीं है उनके पास। तो सेक्युलर कंट्री किस तरीके से होता है, ऑब्जेक्टिव क्या होता है इसका, कि जो state does not enforce any particular religion, वो किसी को भी, अ, मतलब फोर्स नहीं कर सकता कि आपको ये, ये धर्म अपनाना है। सबके पास अपना एक इंडिविजुअल अधिकार है कि वो कोई भी धर्म अपना सकते हैं, ठीक है, ना ही किसी से कोई उसके धर्म को छोड़ने को कह सकता, ठीक है। तो ये तीन ऑब्जेक्टिव बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लेने हैं तुम्हें, ठीक है। और यहाँ पर ये क्वेश्चन भी है, what are the objectives of Indian secularism, ठीक है। Thank you, like, share and subscribe.